जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty एंड banknifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से वर्ल्ड मार्केट में एक प्रेशर और profit booking kind of scenario हमें देखने को मिल रहा है। बट हमारे मार्केट्स ने ज़बरदस्त आज के दिन आउट परफॉर्म किया है पूरे ग्लोबल क्यूज़ को। गैप डाउन ओपनिंग के बाद पूरी रिकवरी, उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहे थे। आखिरी के आधे घंटे में क्या हुआ जिसमें banknifty में लगभग 400 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी, nifty में लगभग 70-80 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी और उसके बाद प्रोविजनल क्लोजिंग इतनी ऊपर क्यों हुई है, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग 4000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ nifty एंड nifty बैंक की, उससे पहले हम लोग बात करते हैं जहाँ से ये सारा प्रेशर या ज़्यादा जितना भी ख़राब माहौल है वो आ रहा है, वो है ग्लोबल क्यूज से। इस वक्त अगर आप डाउ जोन्स की बात करें, जो डाउ फ्यूचर्स है लगभग 180 पॉइंट नीचे हैं, जो नैस्डैक फ्यूचर्स है अराउंड 130 पॉइंट्स नीचे हैं। अगर आप बात करें यूरोपियन मार्केट्स की तो लगभग एक से पौना परसेंट के आसपास यूरोपियन फ्यूचर्स नीचे हैं। एशियन मार्केट्स की बात अगर हम करें तो एशियन मार्केट्स भी लगभग दो से तीन परसेंट के आसपास चाइनीज़ मार्केट नीचे हमें देखने को मिले थे। सारा इशू क्या हो रहा है, ताइवान और चाइना का इशू। देखो अभी कुछ दिन पहले बाइडन साहब और जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट साहब हैं उनकी बात हुई थी। जब उन दोनों की बात हुई वहाँ पे ताइवान इशू को लेकर भी चर्चा हुई थी और उसमें चाइना ने ये स्पेशली बोला था, ये टोन यूज़ करी गई थी कि अगर नैन्सी पेलोसी या फिर कोई भी यूएस का बड़ा रिप्रेजेंटेटिव ताइवान में जाता है तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं होगी, चाइना जो है ताइवान के पास जो है वो मिलिट्री ड्रिल करेगा। ठीक है, यहाँ तक की बात हो रही थी कि अगर कोई यूएस का रिप्रेजेंटेटिव आता है ताइवान में तो उसके प्लेन को शॉट डाउन तक कर दिया जाएगा। ये रिपोर्ट्स चाइनीज़ मीडिया में छपी थी। तो इन मीडिया ऐसी खबरों के बाद जब नैन्सी पेलोसी ने कल के दिन, मतलब आज सुबह और कल शाम को ये कंफर्म कर दिया कि वो ताइवान जाएंगी, पूरे वर्ल्ड मार्केट में इस वक्त सिनेरियो थोड़ा ख़राब होता हुआ दिखाई दे रहा है। अभी अगर उनका डिसीजन चेंज होता है कि वो नैन्सी पेलोसी हैं जो यूएस की हाउस स्पीकर हैं, वो अगर ये अपना फैसला बदल देती हैं ताइवान जाने का, तो हो सकता है हमें एक जो है रिलीफ रैली देखने को मिले। बट अगर वो वो फैसला नहीं बदलती हैं तो डेफिनेटली एक दिक्कत वाला सिनेरियो हो सकता है कल भी ग्लोबल मार्केट्स के लिए। दूसरा एक गलत चीज़ क्या हो रही है, जो पीएमआई डेटा आए हैं यूरोजोन के, पीएमआई डेटा आए हैं जितने भी ग्लोबल मार्केट्स हैं, स्पेशली एशियन मार्केट्स के, वो ख़राब आए हैं। इंडियन मार्केट का कल पीएमआई डेटा आया था, इंडियन इकोनॉमी का, वो 56 आया था, जो कि बहुत अच्छा है, एक्सपेक्टेशन से बेटर आया था। इस वजह से हमारे मार्केट्स ने आज भी आउट परफॉर्म किया है। पर ग्लोबल स्लो डाउन के डर के चलते क्रूड ऑयल 99 के नीचे चला गया है, which is a good thing for us, क्योंकि अपने लिए अच्छी बात है। क्रूड ऑयल अगर 99 के नीचे जाएगा तो आ, हमारा रुपी स्ट्रांग हो रहा है, वो अपने लिए अच्छी बात है। इसीलिए बहुत सारे लोगों को मैं ये चीज़ें क्यों बता रहा हूँ कि ये चीज़ें अच्छी हैं। बहुत सारे लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि संचित भाई इतने नेगेटिविटी के बाद, चाइना ताइवान के इशू के बाद भी हमारा मार्केट क्यों ऊपर जा रहा है, क्योंकि अपने लिए चीज़ें अच्छी हो रही ना यार। तो अपना अपना देखो, जब अगर चाइना ने अटैक ही कर दिया देन तो अलग ही बात है, बट जब तक अटैक नहीं होता है तब तक सिचुएशन अच्छी है। बट आज आपको एक चीज़ दिखाई दे गई कि ये इशू कितना सीरियस है। आखिरी के आधे घंटे में अगर आप देखें, nifty 17,380 पे था, वहाँ से लगभग अगर आप देखें एक 70-80 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग, banknifty में लगभग 300-400 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी। लो वॉल्यूम के साथ आई, बट स्टिल प्रॉफिट बुकिंग तो प्रॉफिट बुकिंग है। क्लोजिंग हालांकि अच्छी हुई है, nifty की 17,345 के आसपास क्लोजिंग हुई है, banknifty की अड़तीस हज़ार चौबीस के आसपास क्लोजिंग हुई है, which is a good closing. Telegram group आज हमने क्या डिस्कस किया था, nifty का एक इंपॉर्टेंट लेवल मैंने आपको दिया था for Nifty 17,200 175, very important support zone, below this strong selling momentum would emerge. यही अपना लो लगा, यहाँ से nifty में एक बाउंस आया, एक ट्रेड अपन ने लिया था। मैंने आपको बोला था लेवल्स का वेट कीजिएगा ट्रिगर करने का, 90 के नीचे गया, ट्रेड इनवैलिडेट हो गया, बट जैसे ही दोबारा जब 120 के ऊपर ये ट्रेड आया आपको बहुत अच्छा मोमेंटम मिला, 200 के आसपास के टारगेट अपने अचीव होते हुए भी इस ट्रेड में दिखाई दिए। तो जो लोग भी चाहते हैं टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना या पर्सनल ट्रेड ग्रुप ज्वाइन करना, जिसकी फीस ऑल टाइम लोज पर हमने कर दी है फॉर नेक्स्ट 48 आवर्स, आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसके थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अब कल के लिए क्या पिक्चर बन रही है, सबसे पहले nifty की बात कर लेते हैं। ऑप्शन चेन डेटा अगर हम nifty का देखते हैं, 1.37 का पीसीआर है, ठीक है। 17,200 पे तगड़ी put राइटिंग है, 17,300 पे तगड़ी put राइटिंग है, 17,000 और 17,100 पे तगड़ी put राइटिंग है। हर लेवल पे put राइटर कन्विक्शन के साथ खड़ा है। सामने की तरफ call राइटर किस कन्विक्शन के साथ खड़ा है, 17,300 पे, 17,400 पे और 17,500 पे call राइटिंग हो रखी है। तो दोनों की टसल अभी के लिए चल रही है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है 17,200 के नीचे जब तक हम नहीं निकलेंगे मार्केट में वन साइडेड डायरेक्शनल मूव कुछ नहीं आएगा, और जब तक हम 17,525 500 के ऊपर नहीं निकलेंगे वन साइडेड ऊपर की साइड का डायरेक्शनल मूव नहीं आएगा। तो ये जो रेंज बन गई है ना डेटा वाइज, ये हमें चार्ट पे भी विजिबल हो रही है कि नीचे की साइड अगर 17,200 के आसपास आता है तो मार्केट में सपोर्ट आता है, 17,400 से 500 की रेंज में मार्केट में सप्लाई आती है। ये अपनी अभी के लिए रेंज बनी हुई है डेटा वाइज भी। तो nifty में अभी आपको क्या करना है, अगर nifty को लॉन्ग करना है तो मेरे लिए क्लियर कट लेवल जो है वो है 17,425 का, 17,425 का। ये लेवल आपको ध्यान में रखना है। 17,425 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है देन हम लॉन्ग कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट अपना होगा 17,485 का, दूसरा टारगेट होगा 17,575 का। ये टारगेट्स के लिए हम लोग nifty को बाय कर सकते हैं। ऑन the down side में nifty को आपको शॉर्ट कब करना है, जब nifty 17,275 इस लेवल को ब्रेक डाउन कर दे। अगर 275 के नीचे nifty जाता है then you can short the market. 17,200 first target होगा मेरे लिए। 17,200 के नीचे 200, 210 के नीचे जाता है तो 17,150 तक के टारगेट्स हमें ऑन the down side में देखने को मिल सकते हैं। nifty बैंक की बात कर लेते हैं। nifty बैंक का अगर मैं ऑप्शन चेन डेटा यहाँ पे लगाता हूँ तो 1.35 का पीसीआर है, ऑन the higher side है। nifty बैंक में अड़तीस हज़ार मेक और ब्रेक लेवल होगा कल के लिए। अगर आप अड़तीस के ऊपर खुलते हो, आप अच्छे हो, गुड हो, ऊपर जाने की तैयारी आप करोगे आरबीआई पॉलिसी से पहले। अगर आप अड़तीस के नीचे खुलते हो तो ये अड़तीस हज़ार का put राइटर जो फंसेगा ये अपने साथ अड़तीस हज़ार, thirty seven seven hundred, thirty seven eight hundred और थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड के put राइटर को भी लेके डूबेगा, क्योंकि ये अगर फंसेगा ये पोजीशन को अनवाइंड करेगा, लॉन्ग अनवाइंडिंग होगी और मार्केट में put राइटर्स की कटान जो है वो जब चलेगी तो ये सारे put राइटर्स भी फंसते हुए हमें दिखाई देंगे। तो ये कौन सा लेवल अब आपको ध्यान में रखना है banknifty के लिए। मेरे को बैंक्स लॉन्ग करने हैं तो आज के डे हाई के ऊपर ही करने हैं। मेरा बैंक्स लॉन्ग करने का जो अब लेवल हो गया वो ये वाला स्विंग हो गया, that is thirty eight thousand one hundred and sixty का। थर्टी एट वन सिक्सटी के ऊपर बैंक्स निकलते हैं, टारगेट होगा thirty eight thousand two hundred and eighty five. Second target जो मैं लेके चलूंगा वो लेके चलूंगा अराउंड 38,530 का। 38,530 तक के टारगेट्स के लिए हम लोग बैंक्स को बाय कर सकते हैं। ऑन the down side में अगर banknifty किस लेवल को ब्रीच करता है, दैट इज 37,800, तब ही मैं शॉर्ट करने के बारे में सोचूंगा। 37,800 के नीचे अगर बैंक्स जाते हैं देन मैं शॉर्ट करने के बारे में सोचूंगा। पहला मेरा टारगेट होगा अराउंड 37,630 का, दूसरा मेरा टारगेट होगा अराउंड 37,485 का। तो ये दो टारगेट्स के लिए हम लोग banknifty को शॉर्ट कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको ध्यान में रखने चाहिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा यार। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।